नमस्कार दोस्तों, मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल swadist recipe में। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ चार तरह की kulfi की रेसिपी शेयर करूँगी, जिसे मैंने बिना गैस चलाए बनाया है। बहुत ही इंस्टेंटली ये सब बनकर तैयार हो जाएँगे। तो रेसिपीज़ को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट करना नहीं भूलिएगा। आइए फ्रेंड्स, रेसिपी स्टार्ट करते हैं। और इन सबको मैंने एक छोटे बाउल में जमा कर तैयार किया है। तो इसके लिए बाउल से ही मेज़रमेंट लेंगे। तो जिस बाउल में हमें जमाना है उस बाउल में एक कप से थोड़ा एक बाउल से थोड़ा सा कम दूध ली हूँ, जो कि ऑलरेडी बॉयल्ड है और ठंडा है। ठंडा होना चाहिए दूध, गर्म नहीं होना चाहिए। और ली हूँ मिश्री स्वीटनेस के अकॉर्डिंग, और मैं यहाँ पे ली हूँ खोआ एक बड़ा चम्मच। अब हम एक इस ग्राइंडर जार में मिश्री को डाल देंगे और उसके बाद दूध को डाल देंगे और ये खोया को डाल देंगे। साथ में ही एक इलायची को उसको उसके जो अंदर के ब्लैक वाले सीड्स होते हैं उसको निकाल कर डाल देंगे और सबको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है। अब हम इसे इस बाउल में जमा रहे हैं। तो नीचे मैंने पिस्ता डाल दिया है थोड़ा सा काट कर, और उसके बाद से हम इस बैटर को डाल देंगे। इसे फॉयल से इसका जो माउथ है ना वो क्लोज कर देंगे और इसे फ्रीज़र में डाल देंगे पूरे होल नाइट के लिए। इसे मैं रख दे रही हूँ फ्रिज में। अब हम बनाएंगे बनाना kulfi. इसके लिए मैंने एक बड़े साइज़ के बनाना को यानी केला को पील कर कर और चॉप कर लिया है। और मैं ली हूँ उसी बाउल से जिस बाउल में जमाना है दूध एक बाउल से थोड़ा सा कम। स्वीटनेस के अकॉर्डिंग मिश्री डालेंगे। आप यहाँ पे चीनी का भी यूज कर सकते हैं। बनाना, मिश्री और दूध को डाल देंगे। थोड़ा सा इलायची डालेंगे, एक इलायची का छिलका निकाल कर। अब इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। थोड़ा सा काजू, पिस्ता और आलमंड्स भी डाल देंगे, इससे इसका फ्लेवर अच्छा आएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है। इसे भी बाउल में निकाल लेंगे। इसका थिकनेस देख सकते हैं कितना अच्छा आया है टेक्सचर इसका। इसे भी फॉयल से कवर कर कर फ्रीजर में डाल देंगे। अब जो नेक्स्ट है वो है एप्पल स्ट्रॉबेरी kulfi. इसके लिए मैंने यहाँ पे एक चम्मच, एक छोटा चम्मच स्ट्रॉबेरी क्रश लिया है और एप्पल ली हूँ एक चॉप किया हुआ इलायची पाउडर, कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट्स, मिश्री और जिस बाउल में जमाना है उस बाउल से एक बाउल से थोड़ा सा कम दूध लेंगे। ध्यान रहे कि दूध बिल्कुल ही बॉयल होकर ठंडा होना चाहिए बिल्कुल। और हम ग्राइंडर जार में डाल देंगे एप्पल, मिश्री, कटे हुए ड्राई फ्रूट्स, इलायची, स्ट्रॉबेरी क्रश और साथ में ही दूध ऐड कर देंगे। और पहले फ्रूट्स को अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे, उसके बाद दूध ऐड कर कर सबको साथ में अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। चेक करने के बाद फिर से मैं इसे चम्मच से मिक्स कर कर फिर इसे एक बार और ग्राइंड कर लूँगी। तो लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा इसका जो बैटर है, आइसक्रीम का मिक्सचर जो है वो बनकर तैयार हो गया है। इसे भी मैं उस छोटे से बाउल में डाल दे रही हूँ और फॉयल से पैक करके फ्रीजर में डाल देंगे।
अब हम बनाएंगे ठंडाई kulfi. तो एक ग्राइंडर जार में मैंने मिश्री डाल दिया था वन फोर्थ कप। मिश्री को मैंने ग्राइंड कर लिया है। उसके बाद इसमें डाल देंगे जिस बाउल में हमें जमाना है kulfi को, उस एक बाउल से थोड़ा सा कम दूध, ठंडा बिल्कुल बॉयल्ड एंड ठंडा होना चाहिए। और उसमें डाल देंगे एक चम्मच मावा यानी खोया, इसको अच्छा थिकनेस देने के लिए। ठंडाई पाउडर जो मैंने आपको दिखाया है वो ली हूँ मैं एक चम्मच भरकर। सबको इस दूध के साथ डाल देंगे और इसे भी ग्राइंड कर लेंगे। ठंडाई में ऑलरेडी इसका फ्लेवर होता है तो कुछ भी अलग से ऐड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो आप इसका भी टेक्सचर देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया हमारी ये भी kulfi का जो मिक्सचर है बनकर तैयार है। इसे भी फॉयल से कवर कर देंगे और होल नाइट के लिए फ्रीजर में डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने होल नाइट तक इस चारों बाउल को रख दिया था। चार फ्लेवर के kulfi हमारे बनकर तैयार हो गए हैं, वो भी बिना गैस चलाए। मैं छोटे से बाउल में बनाई हूँ, आप अपने ज़रूरत के अकॉर्डिंग इंग्रेडिएंट्स बढ़ा सकते हैं जितना आपको ज़रूरत हो। अब हम इसे ट्रांसफ़र करेंगे। तो बहुत ही इजी मेथड मैं आपको बता रही हूँ। एक प्लेट में गर्म पानी ले लेंगे, गर्म पानी में इस चारों बाउल को डाल देंगे। इससे क्या होगा ना कि नीचे का जो पार्ट है ना वो आसानी से छोड़ देगा और बहुत ही ईजिली दूसरे प्लेट में हम इसे पलट कर ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इस तरह से एक एक करके मैंने सारी kulfi को गर्म पानी में, हल्का सा गर्म पानी में डालना है बस, ताकि नीचे से मेल्ट हो जाए और इसका जो नीचे का तला है ना वो छोड़ दे और आसानी से दूसरे प्लेट में ट्रांसफ़र हो जाए। इसी तरह से दूसरे वाले को भी निकाल लेंगे गर्म पानी में बाउल को रख कर और हल्का सा टैप करेंगे ना तो बहुत ही ईजिली ये निकल जाएगा। लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारी चार फ्लेवर की kulfi, बहुत ही आसानी से इंस्टेंटली घर पर बनकर तैयार होने वाली और बिल्कुल मार्केट जैसा फ्लेवर और टेस्ट आपको देगी। तो फ्रेंड्स, अगर ये चारों फ्लेवर की kulfi की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट करना नहीं भूले फ्रेंड्स। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।